नमस्कार दोस्तों, पहले मैंने द्वितीय अध्याय तक पूरा गीता का अर्थ किया था। अब मैं तृतीय अध्याय को प्रारंभ कर रहा हूँ। तो अर्जुन ने, अर्जुन को जिस समय भगवान ने कहा कि सबसे अच्छा ज्ञान योग है तो भगवान से अर्जुन कहने लगे कि हे प्रभु, यदि ज्ञान योग अच्छा है तो आप मुझे युद्ध के लिए फिर क्यों प्रेरित कर रहे हैं? तो कह रहे कि ज्यायसी चेत कर्मणस्ते मता बुद्धिर्जनार्दन तत्किं कर्मणि घोरे माम नियोजयसि केशव। हे ते मता तुम्हारी बुद्धि से बुद्धि योग माने ज्ञान योग ज्यायसी ज्यायसी माने यदि श्रेष्ठ है, चेत माने यदि यदि तुम्हारी बुद्धि से ज्ञान योग श्रेष्ठ है तो तो कर्मणा माने कर्मों की अपेक्षा तो ते माने आपकी, मता माने बुद्धि से, बुद्धि योग माने ज्ञान योग, जनार्दन हे केशव, ज्यायसी यदि श्रेष्ठ है माने यदि आपके अनुसार देखा जाए तो यदि ज्ञान योग श्रेष्ठ है तो फिर आप मुझे तत्किम कर्मणि घोरे माम तो फिर आप मुझे इन भयंकर कर्मों में, कर्मणि माने कर, घोरे माने भयंकर कर्मणि कर्मों में किम नियोजयसी, फिर आप मुझे क्यों इसमें लगा रहे हैं? हे केशव, इसमें जनार्दन और केशव दो संबोधन है, फिर आप इसमें क्यों मुझे लगा रहे हैं? इसका हमें समझ में नहीं आ रहा है। तो आगे लिखा, व्यामिश्रेणेव वाक्येन बुद्धिमोहयसीव में तदेकं वद निश्चित्य येन श्रेयोऽहम् आप्नुयात्। कह रहे कि व्यामिश्रेणेव वाक्येन, व्यामिश्रेणेव माने दो तरफा बातों में, मिली जुली बातों में, मैं बुद्धि मोहयसी इव, हमारी बुद्धि आप मो, मोहित ऐसी कर रहे हो। तत् एकम, इसलिए तत् एकम उसमें से एक, एकम माने एक को वद बताओ, निश्चित निश्चित करके, ये न श्रेयो अहम आपनुयात, जिससे अहम श्रेय आपनुयात, जिससे मैं श्रेय माने कल्याण को प्राप्त कर सकूं, ऐसा आप एक निश्चित करके बताओ। आप दो तरफा बातें कर रहे हो। तो फिर यहाँ पर भगवान कहने लगे, श्री भगवान उवाच, भगवान ने कहा कि अर्जुन, मैंने जो बताया है कुछ भी गलत नहीं है। क्या अब आगे की बात क्या है कि लोकेस्मिन् द्विविधा निष्ठा पुरा प्रोक्ता मया नघ। ज्ञान योगेन सांख्यानाम कर्म योगेन योगिनाम। कह रहे है कि लोका अस्मिन दुविधा निष्ठा पुरा प्रोक्ता मया अनघ, हे अनघ, अस्मिन लोके दुविधा निष्ठा, इस अस्मिन माने इस लोके संसार में दो प्रकार की दुविधा माने दो प्रकार की निष्ठा निष्ठा होती है, जो कि पुरा प्रोक्ता मया मया माने मेरे द्वारा पुरा प्रोक्ता, मैंने आपको पहले ही बता दी है। कौन कौन सी? ज्ञान योगेन सांख्यानाम, सांख्यिकी लोगों के लिए ज्ञान योग है, और कर्म योगेन योगिनाम, और योगी जो कर्म योगी जो होते हैं उनके लिए, योगी जो होते हैं उनके लिए कर्म योग होता है, और जो सांख्यिकी होते हैं उसके लिए ज्ञान योग होता है। लेकिन फिर भी सुनो, इन दोनों निष्ठाओं में क्या है कि ना कर्मण ना कर्मणा मनारंभा निष्कर्म्यं पुरुषोऽश्नुते न च संन्यसनादेव सिद्धिं समधिगच्छति। कह रहे कि ना कर्मणा अन आरंभात नैष्कर्म्यम पुरुषोऽश्नुते, कर्म के अन आरंभ माने प्रारंभ ना करने से नैष्कर्म्यम निष्कामता को ना अश्नुते, नहीं प्राप्त होता है। पुरुषः माने वह पुरुष कर्म को प्रारंभ किए बिना, ना माने नहीं, कर्मणा माने कर्म को अनारंभात बिना प्रारंभ किए नैष्कर्म्यम निष्कामता को न अश्नुते नहीं प्राप्त हो सकता है। और न च संन्यासनादेव, ना तो संन्यास ले लेने से सिद्धि समधिगच्छति। संन्यास माने होता है कि उस काम से बिल्कुल अरुचि माने वो करना ही नहीं है, तो इससे भी कोई काम नहीं होता है, इससे सिद्धि, इससे भी सिद्धि नहीं होती है और सिद्धि को प्राप्त नहीं होता है व्यक्ति। तो इसलिए न ही कश्चित् क्षणमपि जातु तिष्ठत्य कर्म कृत कार्यते ह्यवशं कर्म सर्वः प्रकृतिर्जैर्गुण प्रकृति प्रकृति जय गुणा गुणई। साफ इसमें स्पष्ट नहीं दिख रहा है, चलो तो पुस्तक से देखते हैं। तो इसमें कह रहे हैं कि अगर जो हाँ प्रकृति प्रकृति जैर गुण ही है हाँ ठीक है। तो लिखा है कि न ही कश्चित क्षणम अपि मनुष्य कभी भी किसी भी क्षण जातु माने होता है, कभी भी तिष्ठति रहता है अकर्मकृत, वह कभी भी बिना कर्म किए नहीं रह सकता है। अब इस शब्द अर्थ ना माने नहीं, ही माने इसलिए कश्चित माने किसी भी क्षणम अपि क्षणम, क्षण में भी जातु माने कभी भी तिष्ठति अकर्मकृत, कोई भी व्यक्ति बिना कर्म किए किसी भी क्षण नहीं रह सकता है। कार्यते ह्यवशम कर्म, वह परवश होकर के कर्म करेगा ही। सर्व प्रकृति जैर गुण, यह सब प्रकृति से गुण होता है। मनुष्य कुछ भी नहीं करेगा तो कुछ ना कुछ सोचेगा, सोचने में क्या है कि वो अच्छा भी सोच सकता, बुरा सोच सकता, कुछ ना कुछ वह करेगा ही। ये जीव की प्रकृति है। और इस प्रकार से वो बिना कर्म किए यदि नहीं रह सकता है तो उसको कहीं ना कहीं तो उसको लगाना ही पड़ेगा। अब लिखा है, आगे लिखा है, कर्मेन्द्रियाणि संयम्य यास्ते मनसा स्मरन् इंद्रियार्थान् विमूढ़ात्मा मिथ्याचारा स उच्यते। कर्मेंद्रियाणि संयम में कर्म इंद्रियों पर तो वो नियंत्रण कर ले कि काम ना करे। यह आस्ते जो हो जाता है मनसा स्मरण, और उनको कर्म को मन से स्मरण कर ले। जैसे कि वह सोच ले कि हम रसगुल्ला, जीव को कहे कि अरे रसगुल्ला अच्छा नहीं होता है, लेकिन मन में सोचता रहे कि अगर जो एक मिल जाता तो कितना आनंद आ जाता। तो इस प्रकार से कि कर्मेंद्रियों को संयम माने नियंत्रित तो कर ले, लेकिन यह आस्ते वह मन में स्मरण करके रहे, तो ऐसे व्यक्ति को इंद्रियार्थान विमूढ़ आत्मा, इंद्रियों के लिए वह विषयों का चिंतन, वह विषयों का चिंतन करता हुआ विमूढ़ माने मूर्ख व्यक्ति मिथ्याचारा सा उच्यते, उसी को पाखंडी हम कहते हैं। क्योंकि पाखंड क्या है कि जो मन में हो वो वाणी में हो वो होता है एकदम विशुद्ध, लेकिन मन में कुछ और हो, वाणी में कुछ और हो। मन में सोचे कि हम तुम्हारी भलाई कर रहे हो, मन मतलब वा, वाणी से बोले कि हम तुम्हारी भलाई कर रहे हैं, लेकिन मन में क्या हो कि उसको ठगने का विचार हो, जैसे डॉक्टर लोग कहते हैं, अरे हाँ बिल्कुल हम आप लोगों को बिल्कुल हम ठीक कर देंगे, चिंता मत करो, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा। लेकिन उसका टारगेट तुम ठीक हो चाहे ना हो, कि हमारी जेब भरने वाली है, दो चार हज़ार बन जाएँगे। तो इसको कहते हैं कि कर्म दिखावे में कुछ और करे और मन से कुछ और हो। मतलब दिखावे में तो कर्मों, कर्मेंद्रियों को उसने नियंत्रित कर लिया, लेकिन मन से वह उनका स्मरण कर रहा है तो उसी को मिथ्याचारा माने, उसी को हम पाखंडी कहते हैं। इसका ये मतलब होता है। तो इसलिए जो कहो वही करो, भगवान का आदेश यही है। तो इसलिए आगे क्या है? ज़्यादा उलट गए पन्ना। नियतम ये यस्तु इंद्रियाणि मनसा नियम नियमारभ्यतेऽर्जुन। यस्तु इंद्रियाणि मनसा नियम्यारभतेऽर्जुन कर्मेन्द्रियैर्कर्मयोग योग योगमसक्त स विशिष्यते। इसमें स्पष्ट नहीं दिखता है। डिस्प्ले में कुछ लगा है, लगा चलो। यस्तु इंद्रियाणि मनसा नियमारभ्यतेऽर्जुन कर्मेन्द्रियैः कर्मयोगमसक्त स विशिष्यते। आगे लिखा है कि नियतम कुर्म, कुरु कर्माणि। नियत माने होता है कि जो, अरे आगे वाला अर्थ हो गया। यस्तु इंद्रियाणि मनसा, जो इंद्रियों को मन से नियम में, जो इंद्रियों को मन से तो नियम में माने उसको नियंत्रित कर ले, लेकिन आरभ, आरभते कर्म में वह, कर्म में वह आरभते माने लग जाता है, कर्म करने लग जाता है तो कर्मेंद्रिय ही कर्म योग न, उन्हीं कर्मेंद्रियों से कर्म योग को असक्ता सा विशिष्यते। कर्म तो कर रहा लेकिन उसका उस कर्म से कोई लेना देना नहीं है तो वही असक्त होता है। जैसे कि किसी अपराधी को जब फांसी की सजा होती है तो फांसी देने वाला जल्लाद उससे कहता है कि भाई देख, मुझे तू माफ़ कर देना, मेरा इस कर्म से कोई मतलब नहीं है, मुझे आदेश दिया गया है, इसलिए मैं तुम्हें फांसी लगा रहा हूँ। यदि आदेश कह दिया जाए कि तो इन्हें फांसी नहीं दे दी, मैं तो आपको तुरंत उतार दूँगा, लेकिन क्या करें, मैं परवश होकर के मैं कर्म कर रहा हूँ। तो मतलब वो कर्म तो कर रहा है, लेकिन उसका मन और इंद्रियों से कोई मतलब नहीं। मेहनत भी कर रहा है, क्योंकि वो खींचेगा रस्सी तो लटक जाएगा, तो साठ सत्तर किलो का आदमी लटकाएगा, फिर वो मरेगा, फिर सब होगा।
तो कर्म कर रहा, मेहनत भी कर रहा, लेकिन उस कर्म से उसका कोई मतलब नहीं है। अगर जो फांसी के लिए कह दिया तो दे दी, नहीं, अगर जो कह दिया नहीं होगी तो नहीं होगी, उसको कोई मतलब नहीं। तो इस प्रकार से अगर जो इंद्रियाणी, इंद्रियों को मनसा, मन से नियम उसको संयमित कर ले और आरभते काम में लग जाए तो फिर वह कर्मेंद्रिय ही कर्म योग असक्ता, वह उन कर्म, कर्मेंद्रियों के द्वारा कर्म योग में लगा हुआ व्यक्ति असक्त माने उससे आसक्ति रहित हो जाता है, सविशिष्टते ऐसा ही कहा गया है। नियतम कुर्म कर्म त्वं कर्म ज्यायो या कर्मणा शरीर यात्रा च तेन प्रसिद्धेद कर्मणा। कह रहे कि नियतम कुर्म कर्मस्त्वम, नियत माने होता है जो शास्त्र विदित कर्म, शास्त्र विहित कर्म होता है। जो शास्त्रों में कहा जाए उसको नियत कर्म कहते हैं, जो शास्त्रों में नहीं कहा जाए उसको नियत कर्म नहीं कहते हैं। तो नियतम कुरु कर्मत्वम, हे अर्जुन त्वम माने तुम, जो नियतम माने शास्त्र में जो कहा गया है कर्म को उसे कुरु तुम करो। और ज्यायो माने ज्याया माने होता है श्रेष्ठ, अकर्मणा कर्म करने से वह कर्म करना ही श्रेष्ठ हो है। कौन सा नियतम कुरु कर्म त्वम कर्म ज्यायो अकर्मणा, वही कर्म ही श्रेष्ठ है अकर्मी जो कुछ ना करे उसके लिए। अब जैसे कि शास्त्र ने बताया है तो उसको कर्म यज्ञ करने को बताया है, तो यज्ञ करना एक अच्छा काम है, उसमें लग, लगना चाहिए। लेकिन अब कहते हो कि हमें कर्म यज्ञ ही नहीं करना है, तो उससे तो कर्म जाया माने श्रेष्ठ है। और शरीर यात्रा भी चते न, शरीर यात्रा माने शरीर का निर्वाह भी तुम्हारे प्रसिद्धेद कर्मणा न प्रसिद्धेत कर्मणा, और इससे क्या होगा कि तुम्हारे शरीर यात्रा माने शरीर का पालन पोषण, तेरे शरीर निर्वाह भी न प्रसिद्धेत, उससे सिद्ध नहीं होगा, इसलिए तुम्हें कर्म करना ही पड़ेगा। तो अब क्या करना है? यज्ञार्थात् कर्मणोऽन्यत्र लोकोऽयं कर्म बंधना तदर्थं कर्म कौन्तेय मुक्त संग समाचरत। कह रहे कि यज्ञ यज्ञ अर्थात कर्मणो अन्यत्र लोका अयम कर्म बंधना। यज्ञ अर्थात का मतलब वो नहीं है कि अर्थात ये अर्थात वो, अर्थात का मतलब अर्थ की पंचमी का प्रयोग है इसमें, रामात जैसे बनता है तो अर्थ का अर्थात है। तो यज्ञ अर्थात माने यज्ञ के प्रयोजन के कर्म से।
अन्यत्र यज्ञ अर्थात कर्मणा, यज्ञ के प्रयोजन के कर्म से अन्यत्र माने अलग जो भी कर्म है, लोका अयम कर्म बंधना, यह कर्म बंधन में बंधा हुआ लोका माने संसार, अगर जो वह करता है तदर्थम कर्म कौन्तेय मुक्त संग समाचरत, और यदि वह कुछ करता है तो माने यज्ञार्थात कर्मणान्यत्र लोकोयम कर्म बंधना, अगर जो यज्ञ से अतिरिक्त जो भी अन्यत्र कर्म किया जाए तो अयम लोका यह संसार कर्म बंधना, वह कर्म बंधन में बंधता है। तो तदर्थम इसलिए तत् माने उस अर्थम माने इस प्रयोजन के लिए कर्म, कर्म ही कौन्तेय हे अर्जुन मुक्त संग समाचरत, मुक्त संग माने आसक्ति रहित होकर के आप इसको यज्ञ मन मतलब ये कर्म करो और उसमें आसक्ति मत रखो तो आपको इसका कोई फल नहीं मिलेगा। सह यज्ञ प्रजा सृष्टा पुरोवाच प्रजापति अनेन प्रसविष्यध्वमेष योस्तुष्ट कामधुक। लिखा है कि सह यज्ञ प्रजा सृष्टा पुरा उवाच प्रजापति, प्रजापति ही माने ब्रह्मा जी, प्रजापति माने ब्रह्मा जी ने क्या किया, स यज्ञ प्रजा सृष्टा, यज्ञ के सहित प्रजा को सृष्टवा, इसमें सृष्टा लिखा है, सृष्टा नहीं होना चाहिए, सृष्टा पुस्तक देखते हैं, स यज्ञ प्रजा सृष्टवा, इसमें गलत लिखा है, चलो कोई बात नहीं। गीता प्रेस की आप लोगों से निवेदन है, गीता प्रेस की ही पुस्तक से का आश्रय लेना, इसमें तो केवल मैं देखने के लिए कह रहा हूँ, बाकी इसमें ठीक से लिखा नहीं है, है ना। सृष्टवा माने रच कर, सृष्टा माने रचा, रच कर, तो यहाँ पर लिखा है, कहाँ गया, स यज्ञ प्रजा सृष्टवा पुरा उवाच प्रजापति, यज्ञ के सहित ब्रह्मा जी ने, प्रजापति माने ब्रह्मा जी ने स यज्ञ, यज्ञ के सहित प्रजा सृष्टवा, प्रजा रच करके, पुरा माने पहले, उवाच माने पहले ही कल्प में, उवाच माने कहा, प्रजापति माने प्रजा से कहा, क्या कहा कि अनेन प्रसविष्यध्वमेष, इसके द्वारा, प्रसविष्यध्वम माने अनेन माने इसके द्वारा, किसके द्वारा, माने जब प्रजा को रचा है तो यज्ञ के साथ रचा है, तो प्रजा को यदि उपदेश दे रहे तो अनेन माने इसके द्वारा जो बच गया, क्या बच गया, यज्ञ, यज्ञ के द्वारा क्या होगा कि यज्ञ के द्वारा अनेन प्रसविष्यध्वमेष, एष माने इससे तुम लोग यज्ञ को करो, इससे आप वृद्धि को प्राप्त हो जाओगे। ये अस्तु काम, यो अस्ति अस्तु काम धुक क्या है इसमें समझ में, यो अस्तु अष्ट काम धुक, काम को देने वाले, इससे क्या है कि आप अनेन माने इसके द्वारा प्रसविष्यध्यम एष, एष माने इसके द्वारा प्रसविष्यध्यम आप लोगों को प्रसिद्धि प्राप्त होगी, यज्ञ से प्रसिद्धि प्राप्त होगी और वृद्धि प्राप्त होगी इसी से, है ना। और इससे वह माने आप लोगों को, और इससे क्या होगा, अस्तु माने हो जाओ, अष्ट अस्तु अष्ट काम धुक, और सभी कामनाओं को पूर्ति करने वाले इस यज्ञ को करने से आप भी कामों से परिपूर्ण हो जाओ, सारी मनोकामना तुम्हारी पूरी हो जाएगी। इसलिए इस प्रकार से इसमें आया है। अब लिखा है देवान भावयतानेन ते देवा भावयन्तु वः परस्परं भावयन्त श्रेय परम आस्थया परम वाप्स्यथ। लिखा है देवान भावयता अनेन, अनेन माने यज्ञेन, यज्ञ के द्वारा क्या करना है, देवान भावयता, देवों को आप बढ़ाओ, माने देवाओं को, देवताओं को हृष्ट पुष्ट करो, उनके माने यज्ञ से देवता प्रसन्न होते हैं, देवता खुश होते हैं, देवताओं की का भोजन यज्ञ होता है, तो देवताओं को बढ़ाओ, इनको उन्नत करो। और देवा भावयंतु वह, अगर जो आप ते देवा, वे देवता, ते माने वे देवता, भावयंतु वह माने आप लोगों को, भावयंतु आप लोगों को बढ़ा देंगे, माने तुम यज्ञ करो तो देवता बढ़ेंगे, और देवता यदि बढ़ गए तो आप लोगों को बढ़ा देंगे। तो उससे क्या होगा कि परस्परम भावयंता, परस्परम माने आपस में एक दूसरे को, भावयंता माने बढ़ाते हुए, श्रेया परम परम वाप्स्यथ, और इस प्रकार से आप दोनों परम श्रेय माने परम कल्याण को अवाप्स्यथ प्राप्त हो जाओगे। इसलिए इष्टान भोगान विह वो देवा दास्यन्ते यज्ञ भाविता तैर्दत्तान दत्तान प्रदायेभ्यो यो भुङ्क्तेस्तेन एव सा। तो इसके बाद जब वे तुम्हें दें तो तुम अकेले मत डकार जाओ। ये कह रहे हैं कि इष्टान भोगान, इष्टान माने मन इच्छित भोगान, इह वो देवा, वो माने आप लोगों को देवा दास्यन्ते, वो देवता आप लोगों को इष्टान माने मन इच्छित भोगों को दास्यन्ते दे देंगे। किससे? यज्ञ भाविता, यज्ञ से जिस समय बढ़ जाएँगे तो आपको मन इच्छित फल दे देंगे। लेकिन तैर दत्तान उनको दिए हुए यज्ञों को दत्तान अप अप्रदायभ्यो उन दिए हुए माने भोगों को अप्रदायभ्यो माने बिना किसी को दिए हुए, यो माने यह माने जो लोग भुंगते, जो अकेले खा जाए वो भी चोर है। मतलब कहने का सीधा सा अर्थ है, तुम यज्ञ करो, उससे तुम, तुम्हें भोग प्राप्त होंगे, अच्छी सुख सुविधा मिलेगी, और वो, वो सुख सुविधा जो तुम्हें मिले तो उसको अकेले मत खाओ, सबको बांटो। मतलब आजकल समाज में देखा भी जाता है कि कुछ लोग श्रेष्ठ लोग होते हैं, बनिया लोग होते हैं, उनके पास अथाह संपत्ति होती है, लेकिन जो समझदार होता है उनमें से बनिया, तो हालाँकि अगर जो अथाह संपत्ति है, सभी सुख सुख सुविधाएँ हैं, तो उसने पुण्य जरूर किया है, लेकिन उसमें भी कुछ और समझदार ऐसे पुण्यवान होते हैं, धनी होते हैं लोग, जो कि उस दिए हुए धन को गरीबों में बांटते हैं कि लो हमें तो भगवान ने दिया है, तुम भी खुश हो, तो गरीबों में बांटते हैं, फिर खाते हैं। बहुत से ऐसे बम्बई में एक ऐसा सेठ है, बताते कि एक लाख रुपए का पर डे दान करता है, इसके बाद वो आगे कुछ करता है। तो ज़रा सोचो, तो वो मतलब उसे कुछ मिला है तो ये निश्चित है कि उसने उस, उसने कुछ पुण्य किया है, और वो पुण्य तैर दत्तान, वो दिए हुए पुण्य सामग्री को अप्रदायभ्यो बिना दिए हुए किसी को, यो भुंगते जो अकेले ही खा जाए, स्तेन एवसा वही चोर, स्तेन माने होता है चोर, एवसा चोर जैसा ही, एव माने जैसा, स्तेन माने चोर, सह माने वह, वह चोर जैसा ही होता है, है ना। तो कहने का मतलब जो तुम्हें प्राप्त हो जाए उसे भी तुम सब लोगों में बांट के खाओ। यज्ञ शिष्टाशिना संतो मुच्यन्ते सर्वे किल विषय भुंक्ते ते त्वघम पापा ये पच्यन्तात्म कारणात्। यज्ञ शिष्टाशिना संता, जो संत पुरुष अच्छे लोग विद्वान लोग होते हैं, यज्ञ शिष्टा यज्ञ करने से बचे हुए भोजन को अशिना खाते हैं तो वो क्या होता है, मुच्यन्ते छूट जाते, सर्व किल विषय सभी पापों से वो छूट जाते हैं। लेकिन क्या है कि अगर जो हम भोजन कराएं, मतलब पहले अर्थ कर दें फिर इसके बाद बताएंगे। भुन भुंजते ते त्वगम पापा, वही पापी, कुछ पापी लोग होते हैं, भुंजते, खाते हैं, ते माने वे अघम पाप को, तू अघम है तो अघम माने तू अघम, पापा माने पापी लोग, ये पच्यंत्यात्म कारणात जो भोजन बनाते हैं और केवल अपने लिए बनाते हैं। कहने का मतलब है यज्ञ नहीं करते हैं, किसी को दान नहीं करते हैं, किसी को खिलाते पिलाते नहीं हैं, जो केवल कमाते और अपने लिए ही कमा के बना के खाते हैं। दूसरा भिखारी आ जाए तो दो रोटी नहीं देते हैं। तो कहते हैं कि भुंजते माने खाते हैं, ते माने वे लोग, तू अघम वे पाप को ही खाते, पापा माने पापी लोग वे, ये माने जो पच्यंतात्म कारणात जो अपने लिए ही भोजन पकाते हैं वो केवल पाप को ही खाते हैं। कहने का मतलब ये है। अब इससे क्या होता है, अब यहाँ पर थोड़ा सा एक बड़ा विशिष्ट दिया गया है। अन्नाद भवति भूतानि पर्जन्यादन्न संभवः, यज्ञात् भवति पर्जन्यो यज्ञ कर्म समुद्भव, कर्म ब्रह्मोद्भवं विद्धि ब्रह्माक्षर समुद्भवं, तस्मात् सर्वगतं ब्रह्म नित्ययज्ञे प्रतिष्ठितं। कह रहे कि अन्नात् भवति भूतानि, अन्नात् माने अन्न से, भूतानि माने प्राणियों की रचना होती है, भूतानि माने होते हैं, भवंती माने होते हैं, भूतानि माने प्राणी, और अन्न किससे होता है? पर्जन्यात अन्य संभवा। अन्न जो होता है पर्जन्यात माने पर्जन्य माने कहते बादलों से अन्न होता है। अब बादल किससे होते हैं? तो बादल बताए यज्ञात भवति पर्जन्यः, यज्ञ से पर्जन्य माने वो बादल बनते हैं, और यज्ञ कर्म समुद्भवा, इसलिए यज्ञ कर्म करना चाहिए। अब यज्ञ कर्म करने से क्या होगा? यज्ञ करोगे बादल बनेंगे, बादल बनेंगे तो पानी गिरेगा, पानी गिरेगा तो अन्न पैदा होगा, अन्न पैदा होगा तो लोग खाएँगे, लोग खाएँगे तो ठीक रहेंगे। तो इतने श्लोक का क्रम ये रहा। अब इसके बाद माने पर्जन्यात हो गया। अब यज्ञ किससे हो गया? यज्ञात भवत पर्जन्य, यज्ञ कर्म समुद्भवा। यज्ञ जो होता है वो कर्म से निकलता है। कर्म कौन सा? जो शास्त्र विदित कर्म है वो उस कर्म से यज्ञ होता है। अब कर्म क्यों कहा गया? कहा गया है कि उसमें ये वेद में कहा गया है कि यज्ञ के लिए जो सामग्री गीली की जाए उसके लिए केवल घी होना चाहिए। तो घी की जगह अगर जो हम डालडा मिला देंगे तो ये तो डालडा उसमें नहीं कहा गया है, या हम रिफाइंड भर के डाल देंगे तो रिफाइंड के लिए तो कहीं नहीं कहा गया है, घी के लिए कहा गया। तो इसलिए ये जो कर्म जो शास्त्र विदित है तो उस कर्म के अनुसार ही यज्ञ हो तब पूरा फल मिलेगा। अगर जो तुमने घी डाला है तो घी के बारे में मैं बता दूँ कि जिस समय 10 ग्राम गाय का घी जलाया जाता है तो 1600 किलो उसमें ऑक्सीजन बनती है, वही ऑक्सीजन जाके बादल बनाते हैं और बादल बना कर के बनते हैं तो उसी से पानी गिरता है, पानी गिरने से समाज का कल्याण होता है। ये है इसका सीधा सा फंडा। और अगर जो आपने क्या किया कि अगर जो तुमने उसमें, अगर जो तुमने उसमें ये घी की जगह कुछ और डाल दिया, डालडा या फिर वो रिफाइंड, तो उसमें ऑक्सीजन बनने की जगह कुछ और बनेगा और और बनेगा तो फिर और ही कुछ होगा। तो ये रही कर्म तक की बात। अब कर्म क्या है? कर्म ब्रह्मोद्भवम विद्धि। कर्म जो है ब्रह्म उद्भव, ब्रह्म माने होता है वेद से, उद्भव माने पर, पर, इससे प्रकट होता है, विधि माने जानो। कर्म जो होता है ब्रह्मोद्भवम विद्धि, ब्रह्म से उत्पन्न जानो, और ब्रह्म अक्षरम समुद्भवम, ब्रह्म जो है, ब्रह्म माने वेद होता है, वो अक्षर, अक्षर कहते हैं जो नाशवान हो, अक्षर कहते अविनाशी। अविनाशी कौन है? परमात्मा। तो अविनाशी का अक्षर है यहाँ शब्द आया है जो, तो अक्षर माने होता है अविनाशी परमात्मा। तो ये जो, जो ब्रह्म माने वेद, अक्षरम समुद्भवम, वह अविनाशी परमात्मा से आया है। तस्मात् सर्वगतम ब्रह्म नित्यम यज्ञे प्रतिष्ठितम। यहाँ पर ब्रह्म शब्द का अर्थ बदल गया। यहाँ पर ब्रह्म तस्मात् माने इसलिए सर्वगतम ब्रह्म, सभी जगह वह ब्रह्म माने परमात्मा, नित्यम माने हमेशा, यज्ञ प्रतिष्ठितम इसलिए सभी जगह ब्रह्म है, परमात्मा है, ऐसा जानो। और नित्यम माने प्रतिदिन, यज्ञ प्रतिष्ठितम, यज्ञ में प्रतिष्ठित रहो माने प्रतिदिन आप यज्ञ करो। ये है अर्थ इसका। कितना बढ़िया विज्ञान है। लोग कहते हैं कि हवन क्यों करना चाहिए, ये सब ढोंग है। ढोंग नहीं है, बहुत बड़ा विज्ञान है। एवं प्रवर्तितम चक्रम नानुवर्तन्ति है यह आयु अघायुरिंद्रियारामो मोघम पार्थ सजीवती। कह रहे एवं प्रवर्तितम चक्रम, जो इस प्रकार प्रवर्तित माने चल रहा है चक्र, मतलब चक्र क्या चल रहा है? चक्र यही बताया है कि वेद के द्वारा कर्म, कर्म के द्वारा यज्ञ, यज्ञ के द्वारा बादल, और बादल के द्वारा अन्न, अन्न से जीव, ये क्रम चल रहा है। और फिर वह जीव आकर के फिर मतलब वही यज्ञ करता है, फिर जीव आकर के, ये पूरा एक चक्र बन गया। इस प्रकार से चलते हुए इस चक्र में ना अनुवर्तन्ति, इसका अनुसरण नहीं करता। यह माने इस संसार में, यह माने जो व्यक्ति, तो क्या है अघायु। अघायु माने होता है, अघायु का मतलब होता है पाप की आयु को, इंद्रियारामो, इंद्रियों को आराम माने विश्राम देने वाला, इंद्रियों को विश्राम देने वाला मोघम एक होता है अमोघ, जैसे अमोघ बाण है तो अमोघ क्या है जो नष्ट ना हो, और मोघम कहते हैं व्यर्थ, जो व्यर्थ होता है। भाई साहब बुला रहे हैं, ठीक है, आराम अभी है। तो अमोघम मोघम पार्थ सजीवती, वह मोघ माने होता है व्यर्थ ही, हे पार्थ, वह व्यर्थ ही जीवती, बिना मतलब में ही ज़िंदा रहता है। और इस प्रकार से वह एवं प्रवर्तितम चक्रमोघम। अच्छा यह आगे लिखा है, यस्त्वात्मरतिरेव स्यादात्म तृप्तश्च मानव आत्मन्येव च संतुष्ट संतुष्टस्य कर्म न क्रियते। ये तो बिगड़ गया, इसमें समझ में नहीं आ रहा, किताब पुस्तक से देखता हूँ। यस्त्वात्मरतिरेव स्यादात्मतृप्तश्च मानवा आत्मन्येव च संतुष्टस्तस्य कार्यं न विद्यते। ये है, पुस्तक से सही आ गया। तो लिखा है यस्तु आत्मरति एव, यह माने जो आत्मरति एव अपने आत्मा को ही स्यात् आत्मतृप्तस्य मानवा, और अपनी ही आत्मा में आत्मरति एवं, आत्मरति कहते हैं आत्मा राम को, जो अपनी आत्मा में ही रमण करे, और स्यात् माने होता है आत्मतृप्त मानवा, और अपने आप में ही संतुष्ट रहने वाला होता है। आत्मन्येव आत्मनि एव स संतुष्ट है, अपनी आत्मा में ही संतुष्ट रहने वाला। तस्य कार्यम न विद्यते, वह कुछ भी कार्य करे अपनी आत्मा में ही रमण करने वाला, उसके लिए कोई भी कार्य उसको बंधन में नहीं डालता है। कार्यम न विद्यते का मतलब कर्म बंधन उसे नहीं होता है, वह कुछ भी करे उसके लिए कोई कर्म बंधन नहीं होता है। अब इस प्रकार से जब सुना रहे थे तो संजय जी कहने लगे, संजय कहने लगे, हम्म, क्या है, रोक दे थोड़ा। इसमें जो संजय उवाच लिखा है ये गलत लिखा है, इसमें नहीं होना चाहिए, तो इसलिए तभी कहे संजय उवाच यहाँ कहाँ से भगवान की वाणी चल रही है, तो इसलिए यहाँ पर नैव तस्य कृतेनार्थो ना ना कृते नेह कश्चन न चास्य सर्वभूतेषु कश्चिदर्थ व्यपाश्रया नैव ना ही तस्य उसके लिए कृतेन अर्थ। जो व्यक्ति अपनी आत्मा में रमण करता है, ऊपर वाले श्लोक में आया तो उसके ना तस्य कृतेन अर्थ करने का कोई प्रयोजन, ना कृतेनेह कंचना, ना ही उसके लिए कुछ भी, ना कृतेन, ना उसके ई है माने संसार में कश्चन कुछ भी करने के लिए, ना कृतेन कुछ भी करने, ना अकृतेन उसके लिए, उसके अकर, उसके लिए कुछ भी। वह महापुरुष विश्व में कर्म से प्रयोजन भी नहीं रखता और ना ही कर्मों में करने से ही उसका कोई प्रयोजन होता है। और न चास्य सर्वभूतेषु, न चा अस्य माने उसका भूतेषु सभी प्राणियों में ना कोई नहीं होता है। कश्चित अर्थ व्यपाश्रया, उसका किसी भी प्राणी से अर्थ माने प्रयोजन कोई नहीं होता है, ऐसा जो आत्मा राम व्यक्ति होता है उसका। तो तस्मादसक्त सततम कार्यं कर्म समाचर, असक्तो ह्यचरं ह्यचरन् कर्म परमाप्नोति पुरुष। तस्मात् माने इसलिए असक्त सततम, तस्मादसक्त सततम, असक्त माने आसक्ति रहित होकर के सततम माने निरंतर कार्यम कर्म समाचरत, कार्य माने उस कर्म को समाचरत, समाचर उसको फिर तुम कर्म को करो। तो असक्ता माने आसक्ति रहित होकर के अचरण कर्म ही अचरण है, यहाँ पर अचरण कर्म वह कर्म करते हुए आसक्ति रहित वह कर्म करते हुए भी वह परम आपनोति पुरुषा, परम माने परम माने परम कल्याण को आपनोति माने प्राप्त करता है, पुरुषा वह पुरुष, इसलिए इसमें पुरुषा लिखा है, पुरुषा नहीं होना चाहिए, पुरुषा है, देखें क्या है, पुरुषा है, ये भी गलत है, इसको ठीक करना चाहिए, चलो जाने दो। कर्मण्येव हि संसिद्धिर संसिद्ध्य संसिद्धिमास्थिता जनकादया लोक संग्रहणमेव लोक संग्रहमेवापि संपश्यन् कर्म अर्हसि। क्या लिखा है इसमें समझ में नहीं आ रहा। तस्माद सक्त सततम कार्यम कर्म समाचर असक्तो चरण परम, ये तो हो गया। अकर्मण ही संसिद्धिमास्थिता जनकादया लोक संग्रह संग्रहमेवापि पश्यन् कर्तुमर्हसि।
माने कर्मणा एव ही संसिद्धि, कर्म करने से ही संसिद्धि माने सिद्धि को प्राप्त हुए हैं कौन? जनक आदयः। जनक आदि जितने भी हैं ये सब कर्म से ही सिद्धि को प्राप्त किए हैं। कर्मणा कर्मणा एव कर्म के द्वारा ही संसिद्धिम आस्थिता, सिद्धि को प्राप्त, संसिद्धि माने सिद्धि को प्रा, आस्थिता प्राप्त हुए जनक आदया। जनक जैसे जनक को परम वैरागी विरागी कहा गया। क्यों कहा गया? जबकि राजपाट सब कुछ था लेकिन उस कर्म में उनका कोई लगाव नहीं था। तो लोक संग्रहमेवापि, लोक के संग्रह आदि से संपश्यन कर तुम अर्हसि, और लोक के संग्रह को देखते हुए भी तू, तू कर्म ही करने योग्य है, अर्थात तुझे कर्म ही करना चाहिए। कहाँ गया? हाँ, कर्तुम अर्हसि, तुम्हें कर्म अर्हसि माने योग, कर्तुम माने करना, संपश्यत देखते हुए भी संग्रह, तब भी तुम कर्तुम अर्हसि, फिर भी तुम्हें कर्म करना चाहिए। यदाचरति, क्या लिखा है? यद्यच्चरति श्रेष्ठस्तद्देवोत्तरो जना स तत्प्रमाणं कुरुते लोकस्तदनुवर्तते। लिखा यत यत आचरति श्रेष्ठः, श्रेष्ठा माने श्रेष्ठ पुरुष, यत यत माने जो जो आचरण करता है, श्रेष्ठस्तत् एव इतरः जना, तत् माने वही, एव माने ही, इतरः माने दूसरे, जनः माने लोग, देवेतर देव इतर नहीं है, तत् तत् एव इतरः जना ये है, स तत्प्रमाणम कुरुते, उसी को जो श्रेष्ठ पुरुष कर देता उसी को सब प्रमाण मान लेते हैं। लोका तदनुवर्तते, यह संसार उसी के अनुवर्तन माने उसी का आचरण करने में लग जाते हैं, उसी का आचरण करने लग जाते हैं। लेकिन हे अर्जुन, न मे पार्थस्ति कर्तव्यम त्रिषु लोकेषु किंचन किश्चन किंचन नानवाप्स्यमवाप्तव्यम वर्त एव सकर्मणि। हे अर्जुन, आगे लिखा है कि न मे पार्थस्ति कर्तव्यम त्रिषु लोकेषु किंचन नाना नानवाप्तमवाप्तव्यम वर्त एव सव कर्मणि। न मे पार्थ अस्ति कर्तव्यम, हे पार्थ मुझे कोई करने के लिए काम नहीं है, त्रिषु लोकेषु किंचन है, पूरे तीनों लोकों में भी कुछ भी ऐसा करने के लिए हमारे लिए नहीं है। और न अनवाप्तव्यम, और जो अनवाप्तव्यम ऐसी कोई अप्राप्त वस्तु नहीं है, अवाप्तव्यम प्राप्त करने के लिए वर्तमान एव ही कर्मणि, मुझे ऐसी कोई भी वस्तु नहीं है प्राप्त करने के लिए और हमें कोई भी कार्य नहीं है करने को। लेकिन फिर भी यदि यदि ह्ययं न वर्तेयं जातु कर्मण्यतन्द्रिता मम वर्तमानुवर्तन्ते मनुष्या पार्थ सर्वथा। फिर भी यदि हमें कोई काम नहीं है और फिर भी यदि मैं नहीं कार्य करूँगा तो इससे क्या होने वाला है? तस्मात् सकते कहाँ गया? हाँ ये रहा। फिर भी अगर जो हम यदि ही अहम न वर्तेयम, फिर भी अगर जो मैं उस कर्म को वर्ते माने वर्ता उस कर्म को नहीं करूँगा, अतंद्रिता माने सावधानी पूर्वक, आलस्य रहित तंद्रिता माने आलस्य युक्त, अतंद्रिता माने आलस्य रहित माने सावधानी पूर्वक, तुम वम मम वर्तमा अनुवर्तन्ते, वर्तमा कहते हैं मार्ग को, अनुवर्तन्ते मेरे मार्ग का अनुसरण करने वाले मनुष्या मनुष्य लोग, जो पार्थ हे पार्थ हे अर्जुन, फिर हमारे मार्ग का अनुसरण करने वाले मनुष्य फिर ये कहाँ जाएंगे? इसलिए मेरे मार्ग का अनुसरण करने वाले मनुष्य उस कार्य में लगे रहें जो कार्य मैं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ इसलिए ही मैं कार्य करता हूँ। यदि उत्सीदेयुमां लोका न कुर्मा कुर्याम कर्म चेतहम संस्कारस्य च कर्ता च स्यामुपन्यामिमां प्रजा। यदि उत्सीदेयु इमा लोका, अगर जो इस लोक को नष्ट भ्रष्ट कर, यदि मैं क्या है कहाँ गया, हाँ, यदि उत्सीदेयु इमा लोका न कुर्याम कर्म चेत अहम, चेत अहम यदि मैं कर्म, कर्म को ना कुर्या कुर्याम कर्म नहीं करूँगा, तो यदि शुरू में लिखा है चेत अहम, मैं यदि कर्म नहीं करूँगा तो इमा लोका, ये जो इमे लोका, ये संसार उत्सीदेयु एकदम नष्ट भ्रष्ट हो जाएगा। संस्कारस्य च कर्ता च, संस्करण कर्ता श्याम उपन्याम इमाम प्रजा, संस्कर, संस्करण करता मैं हो जाऊँगा और श्याम उप, उपहन्याम इमाम प्रजा, और अगर जो न, मैं कर्म नहीं करूँगा तो इसी प्रजा को मैं हन्याम इमाम, इस प्रजा को मैं नष्ट करने वाला बन जाऊँगा। इसलिए मैं वो कार्य करता हूँ जिससे कि प्रजा की हानि ना हो, मेरा अनुसरण करके लोगों का भला हो। जैसे कि सौ सूरदास हों, एक आंख वाला हो, तो उसमें क्या है कि एक आंख वाला अगर जो सौ सूरदास को पकड़ के चलेगा तो सभी का बेड़ा पार हो जाएगा, सभी सब अच्छी अच्छी जगह से निकल जाएंगे। और अगर जो उसमें से एक भी को नहीं दिखता है तो फिर सभी गड्ढे में जाएंगे। इसी प्रकार भगवान है, सभी प्राणियों के भगवान एक निर्देशक हैं, वे सभी अपने कर्मों के द्वारा, जैसे राम जी ने आचरण करके बताया तो उस प्रकार से आचरण करके यह प्रजा अच्छी शिक्षा प्राप्त कर सके, ये तो इस प्रकार से उन्होंने अपनी बात को यहाँ पर अपनी द्वारा बताए हुए सिद्धांत को दिखा करके भगवान ने सभी को, अगर वो नियम नहीं बताते तो प्रजा मन इच्छित चलती, वो कर्म क्या कर्म क्या है, कर्म क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए नहीं जानती, और वो जा कर के गड्ढे में गिर जाती। तो इसीलिए हन्य इस प्रजा को मैं मारने वाला बन जाऊंगा। तो भगवान ने कहा इसलिए मैं कर्म करता हूँ। इन्हीं शब्दों के साथ बात को विराम देते। नमस्कार, जय।